अनुवाद के जो प्रकार है यहाँ पर प्रमुख रूप से दो विभाजन उसका किया गया है, एक तो विषय वस्तु के आधार पर और एक प्रकृति के आधार पर। होमर के महाकाव्य इलियट और एवं कालिदास के मेघदूत और एवं ऋतु संहार इसके उदाहरण है। समाज शास्त्र के अंतर्गत जो भी यहाँ पर अनुवाद उसके संदर्भ में होते हैं वो सभी इसके अंतर्गत आते हैं। क्या कहते हैं प्रशासनिक अनुवाद को? कार्यालयी अनुवाद भी इसे यहाँ पर कहते हैं। नमस्कार, मैं हूं Harshita, Hindi lecturer, Vidhyashram college, Mysore. आज हम थर्ड सेमेस्टर के BCom, बीबीए और बीसीए की जो हिंदी पाठ्यक्रम है उसमें से जो चौथा यूनिट है अनुवाद, उसको आज हम देखेंगे। देखिए लास्ट सेशन में मतलब अनुवाद के जो फर्स्ट सेशन था उसमें यहाँ पर अनुवाद के अर्थ और परिभाषा जो है उसको हमने देखा था। मतलब अनुवाद क्या है और क्या है जो प्रमुख परिभाषा जो है उसके संबंध में हमने लास्ट सेशन में देखा था, मतलब अनुवाद की फर्स्ट सेशन में। तो आइए आज अनुवाद की जो दूसरी सेशन है उसमें हम अनुवाद के जो प्रकार है उसको देखेंगे। देखिए अनुवाद के जो प्रकार है यहाँ पर प्रमुख रूप से दो विभाजन उसका किया गया है, एक तो विषय वस्तु के आधार पर और एक प्रकृति के आधार पर। देखिए विषय वस्तु के आधार पर विषय वस्तु के आधार पर जो यहाँ पर भेद है उसमें देखिए यहाँ पर कुछ, उसमें भी दो भेद है, फिर से उसमें भी फिर से यहाँ पर दो भेद है, एक तो साहित्यिक अनुवाद और एक साहित्येतर अनुवाद। देखिए साहित्यिक अनुवाद के अंतर्गत यहाँ पर काव्य अनुवाद, नाटक अनुवाद, कथा अनुवाद और अन्य गद्य रूपों का जो अनुवाद है यहाँ पर आती है। जैसे यहाँ पर इसी शीर्षक से हमें पता चलती है या फिर इस शब्द से ही जो साहित्यिक अनुवाद मतलब साहित्य क्षेत्र में किए जाने वाले अनुवाद को साहित्यिक अनुवाद जो है यहाँ पर कहते हैं। तो यहाँ पर काव्यानुवाद, नाटकानुवाद, कथा अनुवाद और अन्य गद्य रूपों का जो अनुवाद है साहित्यिक अनुवाद के अंतर्गत आते हैं। वहीं अगर हम साहित्येतर अनुवाद को देखना है, क्या है साहित्येतर अनुवाद? देखिए साहित्य क्षेत्र को छोड़कर बाकी अन्य जो भी यहाँ पर क्षेत्र है जहाँ पर अनुवाद का जो प्रयोग है किया जाता है वह सभी जो है यहाँ पर साहित्येतर अनुवाद के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद, वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद जो है इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है वाणिज्य अनुवाद, उसके बाद मानविकी समाजशास्त्रीय अनुवाद, प्रशासनिक एवं कानूनी अनुवाद, समाचार माध्यमों का सामग्री का अनुवाद, ये सभी साहित्येतर अनुवाद के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है अगर हमें देखना है तो प्रकृति के आधार पर जो अनुवाद के भेद है।
अभी विषय वस्तु के आधार पर हमने देखा, उसके बाद जो प्रकृति के आधार पर यहाँ पर अनुवाद के भेद को जो है अगर हमें देखना है तो देखिए उसमें पहला आता है यहाँ पर शब्दानुवाद, नेक्स्ट भावानुवाद, उसके बाद छाया अनुवाद, उसके बाद सारा अनुवाद, उसके बाद आता है व्याख्या अनुवाद, नेक्स्ट आशु अनुवाद, आदर्श अनुवाद और रूपांतरण। ये सभी जो है प्रकृति के आधार पर जो है, मतलब अनुवाद की जो प्रकृति है उसके आधार पर अगर हम भेद को देखेंगे तो कुल आठ भेद जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं। वही विषय वस्तु के आधार पर आधार पर जो है प्रमुख रूप से दो भेद है, साहित्यिक और साहित्येतर अनुवाद। साहित्यिक अनुवाद के अंतर्गत यहाँ पर चार भेद और उसके बाद साहित्येतर अनुवाद के अंतर्गत यहाँ पर पांच जो भेद है यहाँ पर हम देख सकते हैं। तो आइए अभी विस्तार से क्या है हम यहाँ पर ये सभी अनुवाद क्या है अभी आगे जो है हम देखते जाएंगे। देखिए यहाँ पर पहला आता है साहित्यिक अनुवाद के प्रकार। जैसे कुछ ही समय पहले हमने देखा तो साहित्यिक अनुवाद का जो प्रकार है, अनुवाद के जो प्रकार है उसमें यहाँ पर पहला जो है काव्यानुवाद जो है आती है। क्या है यहाँ पर? काव्यानुवाद। तो काव्यानुवाद क्या है, जैसे यहाँ पर इस शब्द को ही देखते ही हमें समझ में आ जाती है कि क्या है, काव्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र के अंतर्गत जो काव्य से संबंधित जितनी भी अनुवाद यहाँ पर किया जाता है ना, वो क्या है यहाँ पर काव्यानुवाद कहलाता है। देखिए यहाँ पर स्रोत भाषा में लिखे गए काव्य का लक्ष्य भाषा में रूपांतरण काव्यानुवाद कहलाता है। अनुवाद मतलब स्रोत भाषा से लक्ष्य भाषा में रूपांतरण करना, भाषांतरण करना है ना, पुनर्स्थापित करना, प्रतिस्थापना करना अनुवाद है। तो यहाँ पर स्रोत भाषा में जो भी काव्य का यहाँ पर जो रचना है हुई होती है उसको जो है, उस काव्य को जो है लक्ष्य भाषा में, एक भाषा से दूसरी भाषा में उसका रूपांतरण या फिर भाषांतरण करना यहाँ पर काव्यानुवाद जो है कहलाता है। देखिए यहाँ पर आवश्यकता अनुसार गद्य, पद्य एवं मुक्त छंद में किया जा सकता है। होमर के महाकाव्य इलियड और एवं कालिदास के मेघदूत और एवं ऋतु संहार इसके उदाहरण है। तो इसके संदर्भ में जो महाकाव्य है किसके, होमर के जो महाकाव्य इलियड और कालिदास के मेघदूत और ऋतु संहार, ये सभी जो है इसके लिए एक अच्छा उदाहरण है, हम यहाँ पर कह सकते हैं। तो काव्यानुवाद मतलब यहाँ पर क्या है, जो काव्य के संदर्भ में, यहाँ पर काव्य के संदर्भ में मतलब चाहे वो काव्य हो, कविता हो या फिर महाकाव्य हो, उसका जो अनुवाद है एक भाषा से दूसरी भाषा में करना, चाहे वह कोई भी भाषा हो, तो वह क्या है, काव्यानुवाद है, यह हम कह सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर नाटकानुवाद। देखिए जैसे काव्यानुवाद है ऐसे ही यहाँ पर नाटकानुवाद, मतलब नाटक के क्षेत्र में जो यहाँ पर अनुवाद किया जाता है संदर्भ में, वह क्या है यहाँ पर नाटकानुवाद जो है कहलाता है। देखिए यहाँ पर किसी भी नाट्य कृति का नाटक के रूपों में ही अनुवाद करना नाटकानुवाद या फिर नाट्यानुवाद जो है कहलाता है।
किसी भी कृति का जो है यहाँ पर देखिए, किसी भी नाट्य कृति का जो एक नाटक रहता है तो उसका जो है यहाँ पर नाटक के रूप में ही रूपांतरण करके, भाषांतरण करके यहाँ पर जो अनुवाद किया जाता है वह नाट्यानुवाद करके कह सकते हैं। नाटक रंगमंचीय आवश्यकताओं एवं दर्शकों को ध्यान में रखकर लिखा जाता है। देखिए उपन्यास काव्य अलग है, नाटक से अलग है। क्यों? सभी गतिविधियों से नाटक जो है यहाँ पर अलग है, क्योंकि यहाँ पर रंगमंच और दर्शकों को ध्यान में रखकर नाटक का जो यहाँ पर जो रचना है किया जाता है। तो ऐसे में अतः इसके अनुवाद के लिए अभ्यास की आवश्यकता होती है। तो नाटक का अनुवाद उतना जो सुलभ है नहीं है, इसीलिए इसके लिए क्या है यहाँ पर अभ्यास की जो आवश्यकता है होती है। संस्कृत के नाटकों का हिंदी अनुवाद तथा शेक्सपियर के नाटकों का अन्य भाषाओं में किए गए अनुवाद इसके उत्कृष्ट उदाहरण हैं। देखिए यहाँ पर संस्कृत के जो उदाहरण जो नाटक है उनको यहाँ पर हिंदी में जो अनुवाद किया गया है और उसके साथ साथ शेक्सपियर के जो नाटकों का बाकी जो भाषाएं है अलग अलग भाषाओं में जो उसका जो नाटक है शेक्सपियर का, उसका जो अनुवाद यहाँ पर किया गया है, इसके लिए नाट्यानुवाद के लिए या फिर नाटकानुवाद के लिए एक उत्कृष्ट अनुवाद है यहाँ पर हम इसे कह सकते हैं। तो नाटक से संबंधित या फिर एक नाटक का यहाँ पर हम अगर अनुवाद करते हैं नाटक के रूप में ही एक भाषा से दूसरी भाषा में, तो उसे हम नाट्यानुवाद कह सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कथा अनुवाद। देखिए कथा साहित्य के अंतर्गत जो भी यहाँ पर अनुवाद किया जाता है वह कथानुवाद जो है यहाँ पर कहलाता है। जैसे देखिए यहाँ पर कथानुवाद के अंतर्गत कहानियों एवं उपन्यासों के रूप में ही अनुवाद किया जाता है। विश्व प्रसिद्ध उपन्यासों एवं कहानियों के अनुवाद काफी प्रचलित एवं लोकप्रिय है। मोपासा एवं प्रेमचंद की कहानियों का दुनिया की विभिन्न भाषाओं में अनुवाद हुआ है। रूसी उपन्यास माँ, अंग्रेजी उपन्यास लेडी चैटर्ली का प्रेमी तथा हिंदी के गोदान, त्यागपत्र तथा नदी के द्वीप का विभिन्न भाषाओं में अनुवाद हुआ है। देखिए यहाँ पर कथा साहित्य के अंतर्गत कथा, कहानियां और उपन्यास जो है यहाँ पर इसके अंतर्गत आते हैं। तो कहानियां हिंदी के जो भी प्रसिद्ध या फिर जो भी प्रसिद्ध, सिर्फ हिंदी के नहीं किसी भी भाषा की हो, जो भी प्रसिद्ध यहाँ पर कहानियां और जो उपन्यास है उनको क्या है एक भाषा से दूसरी भाषा में उसका जो अनुवाद करना होता है वह सभी क्या है कथा अनुवाद यहाँ पर कहलाता है। तो ऐसे में देखिए विश्व प्रसिद्ध जो कहानियां और जो उपन्यास है उसका जो यहाँ पर अनुवाद जो किया गया वह बहुत ही प्रचलित, मतलब वह बहुत ही फेमस जो है यहाँ पर हुई है। मोपासा और जो प्रेमचंद है उनकी तो यहाँ पर कहानियां क्या है यहाँ पर दुनिया की विभिन्न भाषाओं में उसका जो अनुवाद है यहाँ पर हुआ है।
देखिए यहाँ पर कुछ उदाहरण देते हैं। रूसी का उपन्यास माँ, अंग्रेजी उपन्यास लेडी चैटर्ली का प्रेमी तथा हिंदी का गोदान, त्याग पत्र और नदी के द्वीप, ये सभी जो है यहाँ पर इसके संदर्भ में एक अच्छा उदाहरण है, फिर एक उत्कृष्ट क्या है अनुवाद जो है कह सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर अन्य गद्य रूपों का अनुवाद। देखिए हिंदी साहित्य में यहाँ पर क्या है और भी कहानी, काव्य, नाटक, उपन्यास, इनको छोड़कर भी और भी बहुत सारे जो गद्य विधाएं हैं हम उसे देख सकते हैं, जैसे रेखा चित्र, संस्मरण, आत्मकथा, जीवनी, रिपोर्ताज, ऐसे ही बहुत सारी जो यहाँ पर गद्य विधा है हिंदी की है। तो ऐसे में उन सभी का जो अनुवाद है एक भाषा से अगर दूसरी भाषा में करेंगे तो ये सभी उसके अंतर्गत आते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए अन्य गद्य विधाओं के अंतर्गत रेखा चित्र, निबंध, संस्मरण, रिपोर्ताज, डायरी एवं आत्मकथा आदि के अनुवाद आते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू की कृति डिस्कवरी ऑफ इंडिया तथा महात्मा गांधी एवं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथाओं के विभिन्न भाषाओं में किए गए अनुवाद इसी श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। जैसे मैंने आपको पहले ही कहा, क्या है यहाँ पर अन्य गद्य विधाओं के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं यहाँ पर रेखा चित्र, निबंध और संस्मरण और रिपोर्ताज, डायरी और उसके साथ साथ आत्मकथा आदि सभी क्या है इसके अंतर्गत आते हैं। तो इनके संदर्भ में यहाँ पर जो भी उदाहरण के लिए अगर निबंध का अनुवाद या फिर रेखा चित्र का अनुवाद, संस्मरण का अनुवाद या फिर यहाँ पर रिपोर्ताज का अनुवाद जो है एक भाषा से दूसरी भाषा में होते हैं, तो ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। अनुवाद के इस अनुवाद के इस साहित्यिक विधा के अंतर्गत यहाँ पर आता है। उदाहरण के लिए देखिए यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जी की जो कृति डिस्कवरी ऑफ इंडिया और उसके बाद महात्मा गांधी और हरिवंश राय बच्चन जी की जो आत्मकथाएं है वो क्या है दुनिया की अन्य भाषाओं में जो है उसका अनुवाद जो है यहाँ पर हुई है और वह बहुत ही प्रसिद्धि भी उन्होंने पाई है। तो इस तरह क्या होता है जो बहुत ही मौलिक जो कृतियां रहती है, या फिर ऐसे ही देखिए एग्जाम्पल यहाँ पर महात्मा गांधी जी, वह विश्व प्रसिद्ध व्यक्ति है, तो ऐसे में उनकी आत्मकथा जो है यहाँ पर देश की बहुत सारी भाषा या फिर क्या है यहाँ पर दुनिया की बहुत सारी भाषा में उसका जो अनुवाद है होती है। तो ऐसे में वह बहुत ही प्रसिद्ध भी या फिर प्रचलित भी क्या है यहाँ पर होते हैं। तो ये सभी रहा भी साहित्यिक विधा के अंतर्गत आने वाले अनुवाद। नेक्स्ट है यहाँ पर साहित्येतर अनुवाद। देखिए साहित्येतर अनुवाद जो है इसमें पहला आता है यहाँ पर वैज्ञानिक एवं तकनीकी सामग्री के अनुवाद। मतलब क्या है, जैसे इसी से हमें पता चलता है वैज्ञानिक क्षेत्र में और तकनीकी मतलब टेक्नोलॉजी में जो यहाँ पर अनुवाद किया जाता है इनके संदर्भ में, वो सभी क्या है यहाँ पर इसके अंतर्गत आता है। जैसे देखिए यहाँ पर वैज्ञानिक एवं तकनीकी अनुवाद विज्ञान से संबंधित अनुवाद है। जैसे मैंने अभी आपको कहा ये विज्ञान से संबंधित अनुवाद है। विज्ञान मतलब आपको पता ही है, तकनीकी मतलब क्या है यहाँ पर टेक्नोलॉजी। तो देखिए यहाँ पर इस अनुवाद में पारिभाषिक शब्दों की आवश्यकता होता है। देखिए पारिभाषिक शब्दों की जो आवश्यकता है इस अनुवाद में है। नेक्स्ट साहित्यिक अनुवाद में क्यों, देखिए यहाँ पर साहित्यिक अनुवाद में क्यों से ज्यादा कैसे का महत्व होता है, वही वैज्ञानिक अनुवाद में क्या है पर कैसे से ज्यादा क्या का जो महत्व है, वह क्या चीज है, उसकी महत्व क्या क्या है, इसका जो महत्व है यहाँ पर होती है। नेक्स्ट है यहाँ पर मानविकी एवं समाजशास्त्र का अनुवाद। मानविकी एवं समाजशास्त्र का अनुवाद। देखिए यहाँ पर मानविकी एवं समाजशास्त्र से संबंधित सामग्रियों के अनुवाद के लिए अनुवादक का विषय ज्ञान अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। यहाँ पर देखिए इस संदर्भ में मानविकी क्षेत्र में और उसके साथ साथ समाज शास्त्र के अंतर्गत जो भी पर अनुवाद उसके संदर्भ में होते हैं वो सभी इसके अंतर्गत आते हैं। तो ऐसे में अनुवादक का जो ज्ञान है उस विषय से संबंधित वह बहुत ही क्या है पर महत्व जो है इस संदर्भ में रखता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर इस तरह का अनुवाद अनुसंधान, सर्वेक्षण, परियोजना एवं शिक्षक आवश्यकता की दृष्टि से क्या है पर अनुसंधान मतलब रिसर्च और सर्वेक्षण, परियोजना या फिर क्या है शैक्षिक शिक्षण के संदर्भ में, शिक्षण क्षेत्र के संदर्भ में, या फिर कोई यहाँ पर रिसर्च करनी हो या फिर कोई योजना बनानी हो, इसके संदर्भ में यहाँ पर जो अनुवाद है बहुत ही महत्वपूर्ण है यहाँ पर रखती है। तो स्पेशली इस क्षेत्र में जो समाजशास्त्र और उसके साथ साथ जो मानविकी के जो क्षेत्र है इसमें जो यहाँ पर अनुवाद जो भी किए जाते हैं इसके संदर्भ में किसी के लिए भी हो, तो ऐसे में क्या है सरलता एवं स्पष्टता रहना बहुत ही जरूरी होती है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर प्रशासनिक अनुवाद। क्या है प्रशासनिक अनुवाद? देखिए प्रशासनिक अनुवाद से तात्पर्य है कि यह अनुवाद जिसमें एक भाषा की प्रशासन संबंधी सामग्री का दूसरी भाषा में परिवर्तन किया जाता है। प्रशासन के क्षेत्र में जो भी यहाँ पर शासन, सरकार या फिर जो भी कानूनी जो यहाँ पर कार्यालय क्षेत्र में जो भी यहाँ पर अनुवाद होते हैं ये सभी प्रशासनिक अनुवाद के संदर्भ में आते हैं। देखिए यहाँ पर एक भाषा की प्रशासन संबंधी सामग्री को दूसरी भाषा में परिवर्तन करना क्या है यहाँ पर प्रशासनिक अनुवाद यहाँ पर कहलाता है। तो ऐसे में क्या है यहाँ पर कार्यालय से होने के कारण यहाँ पर कार्यालयीय अनुवाद भी यहाँ पर कहते हैं। क्या कहते हैं प्रशासनिक अनुवाद को? कार्यालयी अनुवाद भी इसे यहाँ पर कहते हैं। तो इस अनुवाद के अंतर्गत प्रशासन के सभी कागजात, सरकारी पत्र, प्रशासन के शासन के जो भी यहाँ पर देखिए कागजात या फिर सरकारी पत्र, परिपत्र, सूचनाएं, अधिसूचनाएं, नियम, अधिनियम, प्रेस विज्ञप्ति आदि सभी जो है इसी के ही अंतर्गत आते हैं।
देखिए यहाँ पर क्या होता है, एक भाषा में जो है यहाँ पर जो भी उदाहरण के लिए समझ लीजिए, कोई यहाँ पर सूचना है या फिर कोई अधिसूचना है, कोई नोटिस है, ठीक है, सरकार से वहां निकला है, तो ये एक भाषा में रहते हैं, मगर क्या है वहाँ देश के हर एक राज्य के लिए अगर वह लागू होता है तो हर एक राज्य की जो भाषा होती है उस भाषा में उसका यहाँ पर अनुवाद करना पड़ता है। एक छोटा सा उदाहरण, यहाँ पर एक नोटिस है तो उसका जो यहाँ पर अनुवाद है हर एक भाषा में, देश के हर एक राज्य के हर एक भाषा में यहाँ पर राजभाषा में करनी पड़ती है, तब यहाँ पर अनुवाद की आवश्यकता पड़ती है। मतलब जो भी सरकारी काम है, सरकारी कार्यालय का जो भी काम है, जो भी नोटिस, अधिसूचना है, सरकारी पत्र, परिपत्र, अधिनियम या फिर यहाँ पर प्रेस विज्ञप्ति, उस सबका यहाँ पर क्या है अनुवाद जो है करना पड़ता है। तो यहाँ पर अनुवाद की जो आवश्यकता है बहुत ही ज्यादा है। तो इन सभी के संदर्भ में जो यहाँ पर अनुवाद जो है होती रहती है। तो ऐसे में केंद्र सरकार, राज्य सरकार, संसद, विभिन्न मंत्रालय आदि में द्विभाषी तथा बहुभाषी स्थिति के कारण प्रशासनिक अनुवाद का के बिना काम ही नहीं चलता। देखिए यहाँ पर संसद में संसद में क्या है, यहाँ पर बहुभाषी होते हैं, सिर्फ द्विभाषी नहीं, बहुभाषी, मतलब हर एक राज्य के लोग होते हैं, उन हर एक राज्य के जो लोगों की जो भाषा है अलग अलग है। तो ऐसे में तो क्या है यहाँ पर केंद्र सरकार, राज्य सरकार, संसद, मंत्रिमंडल, यहाँ पर तो अनुवादक का या फिर अनुवाद का जो महत्व है बहुत ही ज्यादा है। यहाँ पर अनुवाद के बिना काम ही नहीं चल सकता है, ये भी हम यहाँ पर कह सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर संचार माध्यमों की सामग्री का अनुवाद। देखिए संचार माध्यमों की सामग्री के अनुवाद में यहाँ पर वर्तमान युग के संचार माध्यमों ने मानव विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इस क्षेत्र में तो अनुवाद ने क्या है अपना महत्वपूर्ण योगदान जो है दिया। स्पेशली यहाँ पर देखिए संचार माध्यमों ने, जो संचार माध्यम रहते हैं उन्होंने अपना योगदान जो है यहाँ पर दिया है। तो ऐसे में संचार माध्यमों के जरिए ही वह देश विदेश और समग्र दुनिया की जानकारी हासिल कर सकते हैं। हम किसके जरिए जो भी जानकारी हासिल करते हैं, हमें सब कुछ कहीं दुनिया में क्या चल रहा है या फिर क्या है समाज में क्या चल रहा है, ये सभी हमें किसी से पता चलती है, संचार माध्यमों से। तो क्या है एक महत्वपूर्ण स्थान है आजकल संचार माध्यमों का है। तो ऐसे में विविध देशों की विविध भाषाएं होने के कारण संचार माध्यमों की सामग्री के अनुवाद में महत्वपूर्ण बना हुआ है। देखिए यहाँ पर जो इस क्षेत्र में जो अनुवाद होता है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर देश देश के जो बातें वहां पता चलती है। तो ऐसे में अनुवाद का वहां पर जो आवश्यकता है रहती है। देखिए एग्जाम्पल, किसी और देश में, अन्य देश में यहाँ पर कोई घटना घटती है, उसका यहाँ पर अगर न्यूज़ जैसे के तैसे उसी भाषा में यहाँ पर हमें कहेंगे तो हमें क्या वो भाषा समझ में आती है? नहीं।
हर एक देश की भाषा अलग अलग है, देश में ही न जाने कितनी सारी भाषाएं हैं। तो इसलिए वह क्या करता है, उसका यहाँ पर जो भी न्यूज़ है हम यहाँ पर क्या है हमारी भाषा में हमें कहते हैं, समझाते हैं। तो वहां पर अनुवाद का जो प्रयोग है बहुत ही होता है और उसका महत्व भी क्या है बहुत ही ज्यादा है। तो ऐसे में इस अनुवाद के अंतर्गत मुख्यतः दैनिक समाचार पत्र, डेली जो न्यूज़पेपर आता है, दैनिक समाचार पत्र और सभी प्रकार की पत्र पत्रिकाएं, जितनी भी मैगजीन, न्यूज़ और दूरदर्शन, आकाशवाणी आदि क्षेत्रों की सामग्री के अनुवाद इसके अंतर्गत होते हैं। डेली न्यूज़पेपर हम पढ़ते हैं या फिर उसे भी छोड़कर जो भी यहाँ पर पत्र पत्रिकाएं हैं, मैगजीन पे न्यूज़पेपर और मैगजीन है, और उसके साथ साथ दूरदर्शन, टेलीविजन, आकाशवाणी, जो भी हम टेलीविजन में भी आप यहाँ पर हम न्यूज़ सुनते हैं आए दिन, इस सभी के संदर्भ में अनुवाद तो आए दिन क्या है यहाँ पर चलता ही रहता है, उसका प्रयोग होता ही रहता है। तो देखिए यहाँ पर संचार माध्यमों में ऐसा कोई यहाँ पर हर एक क्षेत्र में, जीवन के हर एक क्षेत्र से संबंधित जो समाचार हमें पता चलती है। जैसे यहाँ पर क्या है, राजनीतिक, व्यापार, खेल, विज्ञान, साहित्य आदि जीवन से संबंधित सभी विषय जो है इस क्षेत्र से जुड़े रहते हैं, फिर इस क्षेत्र में क्या हम उसकी जानकारी जो है प्राप्त कर सकते हैं। तो ऐसे में क्या है, संचार माध्यमों की सामग्री के जो अनुवाद है वह बहुत ही महत्व जो है रखती है। नेक्स्ट है यहाँ पर वाणिज्य अनुवाद। आपको तो पता ही है क्या है वाणिज्य। देखिए यहाँ पर धन प्राप्ति के उद्देश्य से वस्तुओं का क्रय विक्रय करना ही वाणिज्य है। धन प्राप्ति, धन प्राप्ति तो जरूरी है, तो धन प्राप्ति के लिए यहाँ पर पैसे कमाने के लिए जो भी यहाँ पर क्रय विक्रय वस्तुओं का होता है वह वाणिज्य है। तो किसी उत्पादन या व्यवसाय का वह भाग जो उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के अनेक उत्पादकों एवं उपभोक्ता के बीच विनिमय से संबंध रखता है तो वाणिज्य कहलाता है। देखिए एक देश में या फिर एक जगह पर कोई जो चीज है उसकी जो उत्पादन है यहाँ पर होती है, क्या होती है, उसका उत्पादन होती है, तो उस जगह से या फिर उस देश से क्या है यहाँ पर दुनिया के विविध देशों को यहाँ पर वो जो वस्तु है उसका यहाँ पर क्या होता है, विनिमय जो है यहाँ पर होता है। उसका विनिमय एक देश से दुनिया के विभिन्न देशों के लिए या फिर एक जगह से क्या है दूसरी जगह पर जो भी यहाँ पर विनिमय जो है वस्तुओं का होता है। तो ऐसे में यहाँ व्यापार है, वाणिज्य है, तो इस क्षेत्र में जो भी यहाँ पर अनुवाद का प्रयोग है बहुत ही जरूरी है। क्यों? देखिए यहाँ पर वाणिज्य के अंतर्गत किसी आर्थिक महत्व की वस्तु जैसे सामान, सेवा, सूचना, धन का दो या दो से अधिक व्यक्ति या संस्थाओं के बीच में सौदा किया जाता है। देखिए दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में या फिर दो या दो से अधिक देशों के बीच में यहाँ पर क्या किया जाता है, सौदा जो है किया जाता है। बिजनेस जो है जब करते हैं तो ऐसे में एक दूसरे से संपर्क संपर्क जो है साधने के लिए एक देश की व्यक्ति दूसरे देश के व्यक्ति से यहाँ पर संपर्क साधना है, उससे बिजनेस करना है, तो यहाँ पर तो अनुवादक का काम या फिर अनुवाद का जो आवश्यकता है वह होती है।
तो ऐसे में जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था अनुवाद के अर्थ और परिभाषा के संदर्भ में, अंतर्राष्ट्रीय के स्तर पर आजकल जो है व्यापार व्यवहार वाणिज्य जो है वह बढ़ती जा रही है। तो ऐसे में क्या है, दो द्विभाषी या फिर बहुभाषियों के बीच में यहाँ पर संपर्क साधने के लिए अनुवाद का जो उपयोग है, उसका जो प्रयोग है हो रहा है। ऐसे में हम कह सकते हैं कि वाणिज्यिक क्षेत्र में तो जो भी अनुवाद यहाँ पर होती है बहुत ही महत्वपूर्ण जो है वह रहता है। धन्यवाद।